तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए मिल्क केक की एकदम यूनिक रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। ना तो हमें घंटों पकाना है, ना ही ढेर सारा दूध चाहिए। एकदम आसान से तरीके से रेसिपी लेकर आई हूँ और बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनेगी। हेलो दोस्तों, मैं गीता गोयल Bagdi kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो ना पनीर चाहिए, ना मावा, ना ही हमें इसमें मिल्क पाउडर डालना है और ना ही हमें दूध को फाड़ना है। इंस्टेंट बनाएँगे और बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनेगा, एकदम दानेदार हमारा मिल्क केक बनकर तैयार होगा। तो चलिए फिर बिना देरी किए बनाते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे कढ़ाई में एक चम्मच जितना घी डालेंगे। तो एक चम्मच घी में हमारी ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाएगी और घी को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। घी को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। आप चाहे तो बिना घी भी बना सकते हो, मगर थोड़ा घी डालने से इसका टेस्ट थोड़ा अच्छा आएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी जितनी सूजी। तो सूजी अगर आपके पास बड़ी वाली सूजी है तो मिक्सी जार में डाल के थोड़ा चला लीजिए, अगर फाइन वाली सूजी है तो आपको डायरेक्ट डाल देना है। और गैस की फ्लेम को बिल्कुल ही कम कर देना है। बिल्कुल कम फ्लेम पे हमें इस सूजी को लगातार चलाते हुए भूनना है। तो बस आपको ना छोड़ना नहीं है, बस इस तरीके से लगातार चलाते हुए सूजी को अच्छे से भून लीजिए। और अगर आप घी नहीं खाते हैं तो कई बार घर में ऐसे सदस्य होते हैं जिनको घी वाली मिठाइयाँ नहीं खानी होती है, तो आप क्या कर सकते हो, बिना घी भी बना सकते हो। डायरेक्ट सूजी को डालिए और लगातार चलाते हुए भून लीजिए, तो आपका बिना घी का भी ये मिल्क केक आसानी से बन जाएगा और टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो आप बिना घी भी मिल्क केक आसानी से बना लोगे। तो इस तरीके से आपको लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट तक ये देख सकती हो सूजी को भूनते हुए मुझे हो गया है और लगभग लगभग सूजी हमारी अच्छे से भून चुकी है। तो जब सूजी इस तरीके से ये देख सकती हो हल्की सी इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो अभी क्या करना है, थोड़ी देर दो मिनट के लिए हम सूजी को और भून लेंगे। तो टोटल मैंने इस सूजी को ना साढ़े चार मिनट के लिए भूना है और कुछ इस तरीके से ये सूजी का कलर हो गया, ये देख सकती हो बहुत ही अच्छे से सूजी भुन गई है। तो अब क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। तो बस एक बार क्या करेंगे, इसे चलाते रहेंगे क्योंकि पैन अभी बहुत ही ज़्यादा गर्म है, अगर ऐसे छोड़ देंगे तो ये नीचे लग जाएगी। तो बस थोड़ी देर इसे हल्का सा ठंडा हो जाए इतने तक हम इसे चलाते रहेंगे। तो चलिए सूजी हमारी हल्की सी ठंडी हो गई है। अब क्या करेंगे, इस सूजी को ना अलग प्लेट में निकाल देंगे। आप चाहे तो दूस इसी पैन में पड़े रहने दीजिए, दूसरी पैन में है जो चाशनी बना सकती हो। तो मैं सोचती हूँ कि ज़्यादा बर्तन ना करने पड़े, इसलिए मैंने यहाँ पे वही पैन ले लिया है और सूजी को मैंने एक अलग प्लेट में निकाल दिया है। अब क्या करेंगे, जिस कटोरी से हमने सूजी ली है ना उसी कटोरी से यहाँ पे देख सकते हो नाप के मैंने यहाँ पे पौने कटोरी जितनी चीनी ली है। तो बस आप भी ना इसी मेज़रमेंट से बनाएं। घर की कोई कप या कटोरी सेट करें, उससे आपको एक कटोरी जितनी सूजी भून लेनी है और बाद में उसी कटोरी से पौने कटोरी जितनी चीनी लेनी है। तो पौने कटोरी मतलब एक कटोरी से थोड़ा कम, आधी कटोरी से थोड़ा ज़्यादा, और बस इस तरीके से डाल देना है। गैस की फ्लेम को बिल्कुल ही कम कर देंगे और इस चीनी को है जो अच्छे से मेल्ट होने देंगे। बीच बीच में बस इस तरीके से चलाते रहेंगे। तो अब क्या करना है, हमें छोड़ना नहीं है जब चीनी इस तरीके से मेल्ट होने लग जाए। तो इस तरीके से ना थोड़ा सा टाइम लगेगा चीनी को मेल्ट होने में, मगर धीमी आंच पे मेल्ट करना है। अगर हाई पे करेंगे तो फिर क्या होगा, चीनी जल जाएगी और फिर हमारे मिल्क केक का टेस्ट सारा ख़राब हो जाएगा।
तो जब इस तरीके से चीनी को मेल्ट करके बनाते हैं ना तो एक तो हमारे मिल्क केक का कलर बहुत ही अच्छा आएगा, दूसरा है ना हमारी जो मिल्क केक का ना टेस्ट बहुत ही बढ़कर आएगा। तो आप एक बार इस रेसिपी को ना ज़रूर से ट्राई करना। बस ये धीरे धीरे इस तरीके से मेल्ट होने लग गई है और बस एकदम ये चीनी बस मेल्ट हो जाए तो पानी बिल्कुल भी ना डालें, डायरेक्ट आपको चीनी को डाल कर इसे मेल्ट कर लेना है। और यहाँ पे ये देख सकते हो अच्छे से पूरी चीनी है जो मेल्ट हो गई है और बस इस तरीके से जब ये लिक्विड जैसा हो जाए ना तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक गिलास जितना दूध। तो कटोरी से माप बताऊँ तो यहाँ पे मैंने तीन कटोरी जितना है जो दूध लिया, जिस कटोरी से मैंने सूजी लिया ना उसी कटोरी से। तो एक बार ये चीनी एकदम कड़क हो जाएगी, आप जैसे ही दूध डालोगे ना वैसे, और बाद में ये धीरे धीरे है जो चीनी मेल्ट हो जाएगी। ये देखिए एकदम ये सारी चीनी है जो इस तरीके से आप उठा सकते हो, एकदम कड़क हो गई है ये और बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी हो गई है। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है इस तरीके से। तो अब हम क्या करेंगे, आप चाहे तो गैस की फ्लेम को थोड़ी सी बढ़ा सकते हो और इस तरीके से अच्छे से मेल्ट कर लीजिए। तो मैंने थोड़ी सी ना कम से थोड़ी सी ज़्यादा कर दी है गैस की फ्लेम को, ताकि ये जल्दी से मेल्ट हो जाए। दूध जल्दी गर्म होगा तो ये जल्दी मेल्ट हो जाएगी। ये देख सकते हो पूरी चीनी है जो अच्छे से मेल्ट हो गई है, दूध में उबाल भी आ गया है। और अब देख सकते हो चीनी का जो दूध है उसका कलर कितना चेंज हो गया है और जैसे जैसे दूध पकता जाएगा ना वैसे इसका कलर और चेंज हो जाएगा। अब फ्लेवर के लिए हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ी सी हरी इलायची का पाउडर और बस थोड़ी देर दूध को और पकाएंगे कि ये दूध उबल के थोड़ा सा कम हो जाए। बस इतने भर ही हमें दूध को पकाना है। और अगर आप मिल्क पाउडर ऐड करना चाहती हो तो आप, मैंने यहाँ पे तीन कटोरी जितना दूध लिया, आप सिर्फ दो कटोरी जितना दूध लीजिए और उसमें एक कटोरी जितना मिल्क पाउडर डाल लीजिए। तो मैं कम मिल्क पाउडर में बना रही हूँ इसलिए मैंने यहाँ पे दूध थोड़ा ज़्यादा लिया है। दूध यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी हद तक कम हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को बिल्कुल ही कम कर देंगे। जो सूजी हमने भून के रखी है ना वो इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा डालते जाएंगे और बस मिक्स करते जाएंगे। यकीन मानिए दोस्तों बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपको हलवे जैसा टेस्ट मिलेगा, बिल्कुल मिल्क केक जैसा ही इसमें टेस्ट आएगा। खाने में बहुत ही मस्त लगेगा। और अगर आपने किसी को नहीं बताया ना कि ये आपने सूजी से बनाया है तो कोई बता ही नहीं सकता कि ये मिल्क केक आपने सूजी से बनाया है। आप कोई भी त्यौहार पे बनाइए, जब भी आपको मीठा खाने का मन करे तो भी आप इंस्टेंट इस तरीके से बना सकते हो बिना पनीर, ना इसमें ज़्यादा दूध डालना है। अगर मिल्क पाउडर है तो आप एक कटोरी जितना दूध डाल लीजिए और यहाँ पे एक कटोरी जितना मिल्क पाउडर डाल के भी बना सकते हो। अगर दूध बिल्कुल भी नहीं है तो मिल्क पाउडर डालिए और उसमें थोड़ा पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर सूजी भून के उसमें डाल के मिक्स कर दीजिए तो आपका मिल्क केक बन जाएगा। और ये देखिए लगातार चलाते हुए इस तरीके से मैंने इसको है जो अच्छे से गाढ़ा होने तक पका लिया। तो अभी हम क्या करेंगे, थोड़ी देर इसे और पकाएंगे कि पूरा मिश्रण है जो इकट्ठा होने लग जाए।
तो अब मैं इसमें ना थोड़ा सा सिर्फ दो चम्मच जितना ही मिल्क पाउडर ऐड करूँगी। आपकी श्रद्धा हो तो आप ज़्यादा डाल सकते हो, एक कटोरी जितना ही डाल सकते हो, और अगर आपकी श्रद्धा ना हो तो बिल्कुल भी ना डालें। मैं सिर्फ दो ही चम्मच डाल रही हूँ, इससे क्या होगा, थोड़ा सा बस इसका टेस्ट अच्छा आएगा। क्योंकि मेरे पास आज ना गाय का दूध था तो वो दूध पतला था, इसीलिए मैंने डाला है। अगर भैंस का दूध डालती तो एकदम परफेक्ट होता, क्योंकि भैंस का दूध थोड़ा गाढ़ा होता है। और अच्छे से इस तरीके से मैंने मिक्स कर लिया, एकदम ये डो फॉर्म में आ गया। तो चलिए गैस को फ्लेम को है जो बंद कर देंगे और इसे फटाफट से सेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक ट्रे ली है, वाटर पेपर लगाया, थोड़ा सा घी लगाया और गर्मा गर्म इस मिश्रण को डाल देंगे और बस अच्छे से सेट कर लेंगे। अगर आपके पास कोई छोटा बर्तन है तो आप उस छोटे बर्तन में सेट कर लीजिए, और अगर मेरी तरह बड़े प्लेट में सेट करना चाहते हो तो इस तरीके से बड़ी सी प्लेट में इसे सेट कर लीजिए। कोई भी थाली, बर्तन, प्लेट किसी में भी आप इस मिश्रण को है जो डाल के और इस तरीके से चम्मच से दबाते हुए जितनी मोटी पतली आप Barfi रखना चाहते हो ना, उसी हिसाब से इसे अच्छे से सेट कर लीजिए। बहुत ही आसानी से हो जाएगा। अब हम इसे एक घंटे के लिए ऐसे ही रख देंगे। तो फ्रिज में रखने की बिल्कुल भी गलती ना करें, इसे बाहर ही रखें, इससे थोड़ा कलर और भी अच्छा डार्क आ जाएगा। और जब ये अच्छे से सेट हो जाए तो इस तरीके से निकाल लेंगे। तो अभी ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, लगभग इसे पूरा घंटा नहीं हुआ है, एक घंटे से थोड़ा कम ही हुआ है रखे हुए। तो चलिए अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। इस तरीके से बटर पेपर को हटा देंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छी इसकी लुकिंग आई है और खाने का टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा आता है दोस्तों, यकीन मानिए। अगर आपने एक बार बना लिया ना तो जब भी मीठा खाने का मन करेगा ना, आप तुरंत से यही रेसिपी बनाओगे। अब कोई चाकू लीजिए, जिस हिसाब से आप इसके पीस कट करना चाहते हो उस हिसाब से पीस कट कर लीजिए। तो मैं नॉर्मली जो मिल्क केक के पीस होते हैं ना, बस उसी हिसाब से इसे कट कर रही हूँ। आप चाहे तो इसके ऊपर थोड़े ड्राई फ्रूट लगा सकती हो या फिर चांदी का वर्क भी लगा सकती हो, मगर मिल्क केक बना रहे हैं तो मैं यहाँ पे सिंपल ही रखूँगी और बस थोड़ी सी यहाँ पे पिस्ते की गार्निश कर लूँगी। इस तरीके से एक एक पीस लगा देंगे जिससे इसकी लुकिंग और भी ज़्यादा अच्छी आ जाएगी। तो इस तरीके से आप भी सूजी का ये मिल्क केक बना के ज़रूर से एंजॉय करना, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ। ये देखिए एकदम दानेदार है और बिल्कुल भी नहीं पता चल रहा है कि आपने ये सूजी से बनाया है। तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, आप भी एक बार इसे ज़रूर बनाना। तो चलिए तोड़ के दिखाती हूँ, एकदम सुपर सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाली हमारी मिल्क केक की रेसिपी बनकर तैयार है। तो फिर देर किस बात के दोस्तों, आप भी किचन में जाइए फटाफट से बना के एंजॉय करें। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो कैसी लगी आपको मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।